अलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारा एक एमसी भी लगा हुआ है और एक सॉकेट लगी हुए ठीक है जिसमें एक इंडिगेटर भी है तो इंडिगेटर के साथ में यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है अब दोस्तों हम इसि में करेंगे वार्म कशने के लिए एक वायर का टूपड़ा लेकर हमको हुआ हुआ है जाता है यहां फेरे रहें यह हम के नीचल पैंडाने लगा दिया यह देखिए हमारा लुद लग चुका है अब देखिए दोस्तों हमको मेन कनेक्शन करना है तो मेन कनेक्शन करने से पहले एक बार हम आपको बता देते हैं कि यह जो हमारा इंडिकेटर है इंडिकेटर का वायर जो है छोटा है तो इसको भी इस तरके से जॉ powinint कर कर लेते हैं हो यहाँ पर समय इंडिद्गेटर का जो है वायर जो है बड़ा कर लिया है इसकी बार हमको क्या करना है कि यूटल वाली पॉइंट पे इसको लगाना है है tracking इसके बाद में वायर के लिए हमको रेड कलर का वायर यूज करेंगे, यहाँ पर देखिए, इस तरीके से हमने लगा दिया, इसके बाद हमारा जो इंडिकेटर का एक पॉइंट बचा हुआ था है, इसमें लगा देंगे, ताकि हमारा जो में लाइट है, आए तो पता चले, यह देखिए हमारा कनेक्शन हो चुका है ठीक है यह हमारा कनेक्शन हो चुका है अब इसको करते हैं फिटिंग करके आपको दिखाते हैं कि किस तरीकिसे हमारा है यहां पर देखिए दोस्तों हमारे बोर्ड में जो है लाइट आ चुकी है अब इसको टेस्टिंग करेंगे यहां पर देखिए जैसे हम चार्जर लगा रहे हैं इसके बार लगाने के बाद हम इसको आउन करेंगे इसको उपर किता लाइट जल रही है बिलकुल यह अच्छी अच्छी तरीकर से लो कर रहा है इंडिगेटर है ठीक है जैसे ही अम आउन करेंगा तो इसमें लाइट आ जाएगी यहां पर देखिए हमारे बिलकुल आच्छी तरीकर से बलो कर रहा है दोस्तों यह अकर मेरी वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक किजीगा चैनल में पाली बारा तो सुस्क्राइब जरू कीजिए गतो श्ता